सद्‌गुरु, मैं आपको ये कैसे बताऊँ कि
वो आप तो बोलती हैं, मुझे लगा आप एक मौनी हैं।
<laughs> क्या आप क्या आप इसे बहुत ज़्यादा मुश्किल नहीं बना रहे खुद 30,000 किलोमीटर का सफ़र करके?
इसमें जोखिम तो है। मैं सबसे खराब मौसम से गुजर रहा हूँ। मैं यूरोपीय सर्दियों में हूँ और एक युद्ध भी है।
<laughs>
सौ दिनों तक हाय और बाय कहने के बजाय मिट्टी बचाओ कहते हैं ना, क्योंकि अगर हमने अभी ऐसा नहीं किया तो हम इस सुंदर जीवन को बाय बाय कह रहे होंगे।
मिट्टी बचाओ।
One hundred days.
Please, 100. Boom.
Namaskaram.
Namaskaram.
सबसे पहले सद्‌गुरु सद्‌गुरु मैं आपको कैसे
वो आप तो बोलती हैं, मुझे लगा आप मौनी हैं।
<laughs> आज यहाँ खड़े होकर आपके साथ ये बातचीत करके मैं वाकई सम्मानित महसूस कर रही हूँ। सबसे पहले इस पहल के लिए मेरी तरफ से ढेर सारी शुभकामनाएँ और बधाई। यह एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी है जिसे आपने उठाया है। मैं एक छोटे शहर से आती हूँ और कई सारे अनाज, दाल, चावल, सब्जी वे गाँव से आते हैं और अब उनकी क्वालिटी काफ़ी ख़राब हो गई है। इसीलिए मैं आपसे पूछना चाहती हूँ, इस बातचीत की शुरुआत मैं आपसे ये पूछकर करना चाहती हूँ, किसान समुदाय के लिए ये अभियान कितना महत्वपूर्ण है?
मुझे बताइए, बिना मिट्टी के क्या खेती होती है?
Tell me, will there be farming without soil?
तो ये किसानों के लिए सबसे महत्वपूर्ण है
For the farming community,
और ये हर उस इंसान के लिए सबसे महत्वपूर्ण है जो कुछ न कुछ खाता हो।
significant for every human being who eats something.
पर लगता है कि कुछ लोग हैं जो दावा करते हैं कि कुछ योगी होते हैं जो केवल धूप खाते हैं, वो कोई खाना नहीं खाते, वो सुरक्षित हैं।
Only then it seems to me at least some people claim there are few yogis who just eat sunlight, don't They are For everybody else, it's significant because every responsible scientist in the world is pointing that by twenty forty-five, we'll be producing forty percent less food and our populations will be over nine billion.
बाकी सबके लिए ये सुपर महत्वपूर्ण है, क्योंकि दुनिया का हर जिम्मेदार वैज्ञानिक इस ओर इशारा कर रहा है कि 2045 तक
That's a disastrous world. That's not a world in which you want to live, not a world where you want to leave your children and go.
हम 40 प्रतिशत कम भोजन का उत्पादन कर रहे होंगे और हमारी आबादी 9 अरब से ज्यादा होगी।
So, is it significant for the farmer? Absolutely.
वो एक विनाशकारी दुनिया होगी।
Right now, in India, you've heard of uh, farmer suicides all over.
वो ऐसी दुनिया नहीं होगी जिसमें आप रहना चाहेंगी, ना तो ऐसी दुनिया होगी जहाँ आप अपने बच्चों को छोड़कर जाना चाहेंगी। तो क्या ये किसानों के लिए महत्वपूर्ण है?
Over three hundred thousand farmers have committed suicide
बिल्कुल है। अभी भारत में आपने हर तरफ किसानों की आत्महत्याओं के बारे में सुना है।
since two thousand. How many more should die?
तीन लाख से ज्यादा किसान आत्महत्या कर चुके हैं 2000 से अब तक, और कितने मर जाने चाहिए?
How can we even sleep on this issue?
हम इस मुद्दे को नजरअंदाज कैसे कर सकते हैं?
People will explain it, that this is because of bank loan, this is because of that.
लोग कारण बताएंगे कि ऐसा बैंक लोन की वजह से हुआ, इस वजह से, उस वजह से हुआ।
You tell me, if you were a farmer,
आप बताइए, अगर आप किसान होती और आपकी मिट्टी अच्छी होती और आप कम से कम अपने परिवार के लिए खाना पैदा कर पाती, तो क्या आप अपनी जान लेती?
if your soil was rich and you could at least produce food for your own family,
नहीं, कभी भी नहीं।
बिल्कुल नहीं, है ना?
isn't it? So we need to address Suicides happen because farming on degraded soil is heartbreaking.
इसलिए हमें इस पर ध्यान देना होगा। आत्महत्या इसलिए होती है क्योंकि खराब मिट्टी पर खेती करके दिल टूट जाता है।
In United States, fifty percent of the farmers have not made a single dollar in the last twelve years.
अमेरिका में 50 प्रतिशत किसानों ने पिछले 12 वर्षों में एक भी डॉलर नहीं कमाया है। दुनिया के सबसे अमीर देश अमेरिका में अगर हम हर पेशे में होने वाली आत्महत्याओं की संख्या देखें तो सबसे ज्यादा आत्महत्याएं किसान कर रहे हैं।
The highest number of suicides among any particular profession is in the farming community in United States, the richest country in the world.
तो अभी यही हालत है।
So this is where it is.
क्या इससे किसान को कोई फर्क पड़ता है?
Does it make a difference for the farmer? Absolutely.
बिल्कुल। आप उन कुछ खेतों का दौरा करें जिन्हें हमने फिर से जीवित किया है और देखें कि वहां किसान कितने खुश हैं, उनका जीवन कैसा है।
You must visit some of the farms that we have regenerated and see how happy the farmer is, how his life is. Not only in economic terms, just the joy of being on the land which is rich and
सिर्फ आर्थिक मामले में ही नहीं, बस उस जमीन पर होने का आनंद देखिए जो समृद्ध और ऊर्जा से भरपूर है।
तो सद्गुरु, आपने ये पहल की है, लेकिन माफ़ कीजिएगा मैं आपसे ये पूछ रही हूँ, आप तो आप हैं, लेकिन पर
Far by riding.
क्या आप इसे ज़्यादा मुश्किल नहीं बना रहे? 30,000 किलोमीटर की 26 देशों की यात्रा खुद करके?
देखिए, अगर तीन लाख किसान आत्महत्या कर लेते हैं और फिर भी एक देश और समाज चैन की नींद सो पाता है,
thousand farmers commit suicide, if still a nation and a society can sleep on it peacefully,
तो लोगों को जगाने के लिए कुछ तप करना जरूरी है, है ना?
to wake people.
तो जीवन के इस पड़ाव पर आपको क्या लगता है कि मैं 35-25 का हूं?
So, at this stage in my life, what do you think I'm thirty-five, twenty-five? I'm sixty-five.
मैं 65 का हूं, ठीक है?
<laughs> So at this stage in my life, for who I am in the world, I can live
तो जीवन के इस पड़ाव पर मैं दुनिया में ऐसे मुकाम पर हूं कि मैं बहुत आराम से जी सकता हूं। मैं जहां भी जाऊं लोग मेरा ख्याल रखते हैं।
anywhere I go,
I know, that's why I said you are you.
मैं जानती हूँ, इसीलिए मैंने कहा कि आप तो आप हैं।
So, I don't really have to do anything.
तो मुझे वाकई कुछ करने की जरूरत नहीं है।
I don't have to prove anything in this world to anyone because I am who I am.
मुझे इस दुनिया में किसी को कुछ साबित करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि मैं वही हूं जो मैं हूं।
And anywhere, any corner of the world I go, people will take care of me in utmost comfort and well.
और कहीं भी दुनिया के किसी भी कोने में मैं जाऊं, लोग मेरी देखभाल करते हैं, वे मुझे अच्छे से रखते हैं, चाहे मेरे पास कुछ भी ना हो, लोग फिर भी मेरा ख्याल रखेंगे।
I don't have to own anything, people will take care of me.
लेकिन अभी एक पीढ़ी के रूप में अगर हमने ऐसा नहीं किया तो हमें इसका गंभीर पछतावा होगा, क्योंकि बायोडाइवर्सिटी का इतना नुकसान हो रहा है कि अगर आप इसे और 30 से 40 साल तक ऐसे ही होने देंगे तो इसे ठीक करने में 150 से 200 साल लग जाएंगे।
But right now, as a generation, if we do not do this, we will seriously regret this because the biodiversity loss, the way it is happening is such. If you allow this to go for another thirty to forty years, it will take hundred and fifty to two hundred years to turn it around.
पर अगर हम अभी कुछ करते हैं तो 10 से 15 या अधिकतम 20 वर्षों में हम एक महत्वपूर्ण बदलाव ला सकते हैं।
But if we do it now, in ten to fifteen or maximum twenty years, we can make a significant turnaround.
ये एक कमिटमेंट है, ये एक जिम्मेदारी है और ये हमारी पीढ़ी का सौभाग्य भी है, क्योंकि हम समय के उस मोड़ पर हैं जहां हम बदलाव ला सकते हैं।
This is commitment, this is a responsibility, and this is also a privilege of our generation because we are in that cusp of time where we can make a difference. I think we should make a difference.
मुझे लगता है कि हमें बदलाव लाना चाहिए।
Well, is it risky?
अच्छा, क्या इसमें जोखिम है?
It is risky.
हाँ, बिल्कुल है। मैं सबसे खराब मौसम से गुजर रहा हूं।
I'm going through the worst of weather. I'm in the European winter and a war.
मैं यूरोपीय सर्दियों में हूं और एक युद्ध भी है।
<laughs> Arabian heat, it's around thirty-eight, forty degrees out there.
अरब की गर्मी, तापमान लगभग 38-40 डिग्री है।
In Europe, it's sub-zero in many of the places.
यूरोप में कई जगहों पर तापमान शून्य से नीचे है और जब मैं भारत में प्रवेश करूंगा तब मानसून चरम पर होगा, तो रास्ते में मुश्किलें हैं।
When I enter India, I'm at the peak of monsoon, so I'm getting the works.
पर आप इसे हम सभी के लिए, पूरी मानव जाति के लिए कर रहे हैं, इसीलिए धन्यवाद।
But you're doing it for all of us, the entire humankind. So thank you.
Because I'm a human being, what to do?
क्योंकि मैं एक इंसान हूँ, क्या किया जाए? अगर मैं किसी अलग प्रजाति होता तो न करता।
If I were a different species, I wouldn't.
समझ गई। सद्गुरु, जब हम मिट्टी बचाओ की बात कर रहे हैं तो साथ ही पलायन, भूख, गरीबी की भी बात हो रही है। मैं बस एक और दृष्टिकोण पाना चाहती हूँ कि आध्यात्मिक साधक के लिए ये कितना महत्वपूर्ण है।
दुर्भाग्य से आध्यात्मिक शब्द सभी प्रकार की धार्मिक संस्थाओं द्वारा अपहरण कर लिया गया है और वो कहते हैं कि आध्यात्मिक यानी ऊपर देखो।
Unfortunately, the word spiritual has been hijacked by all kinds of religious institutions and they say spiritual means look up. The spirit is not in the sky, it is here, all right?
आत्मा आकाश में नहीं है, वो यहाँ है, ठीक है? तो आत्मा को पूरी तरह से उल्लासित होना है, शरीर को पूर्ण उल्लास में होना होगा, मन को पूर्ण उल्लास में होना होगा और ऊर्जा ज़रूरी है।
So, if the spirit has to be at full play, fully reverberance, body has to be in full reverberance, mind has to be in full reverberance, energies have to be there. Only when this ambience is there, the spirit will fly, otherwise, no.
ये माहौल होने पर ही आत्मा उड़ान भरेगी, वरना नहीं।
And ask any scientist you want, today there's a lot of science, but you don't need that kind of piece by piece kind of science.
और किसी भी वैज्ञानिक से पूछिए, आज विज्ञान बहुत विकसित है, लेकिन आपको उस तरह के टुकड़े टुकड़े विज्ञान की ज़रूरत नहीं है।
If you…
अगर आप अगर आप देखें कि आप अच्छी तरह से पोषित हैं, अच्छी तरह से पोषित यानी सभी पोषक तत्व जो मिट्टी में है या वे सभी पोषक तत्व जो आपके भोजन में होने चाहिए, वे भोजन में हैं क्योंकि मिट्टी समृद्ध है।
if you see that you are well nourished, well nourished means all the nutrients that are there or all the nutrients that you need in your food is there in the food because the soil is rich. You eat that kind of food for one month and see how well you will feel.
आप वैसा भोजन एक महीने खाइए और देखिए आप कितना अच्छा महसूस करेंगे।
And only when you feel really well by your own nature, not because of something, that is when you will always look at what is beyond this.
और केवल जब आप अपने स्वभाव से ही अच्छा महसूस करते हैं, किसी चीज की वजह से नहीं, तब आप ये देखना चाहेंगे कि इसके परे क्या है। उतावले लोग परे की चीजें नहीं ढूंढेंगे, वो केवल अपने आज की समस्या को सुलझाने का प्रयास करेंगे।
Desperate people will not look beyond this, they will only try to settle their today's problem. If you don't have any problem in your life, you're fine, if you sit here, you're blissful.
अगर आपके जीवन में कोई समस्या नहीं है, यानी आप ठीक हैं, आप यहाँ बैठे बैठे ही आनंदित हैं, तभी आप देखेंगे कि परे क्या है।
This is when you look what is beyond. People think the other way round.
लोग उल्टा सोचते हैं।
People think right now, people who are in some kind of trouble, pain, in some kind of misery, they will go to the temple or uh, wherever and seek God.
अभी लोग सोचते हैं कि लोग जो परेशानी, दर्द, किसी तरह के दुख में हैं, वो मंदिर या कहीं और जाएँगे, भगवान की तलाश करेंगे।
That is not spirituality.
वो अध्यात्म नहीं है।
That is trying to find an easy solution for your problems, all right?
ये आपकी समस्याओं का आसान समाधान खोजने की कोशिश है, ठीक है? क्योंकि अगर आप दुनिया को देखें तो दुनिया की सारी प्रार्थनाएं दुर्भाग्य से उनमें से 90 प्रतिशत इस तरह हैं, मेरे भगवान मुझे ये दो, मुझे वो दो, मुझे बचाओ, मेरी रक्षा करो।
Because if you look at the world, all the prayers on the planet, unfortunately, ninety percent of them are been like this. Dear God, give me this, give me that, save me. This is survival outsourced.
यानी वो जीवन चलाने में बाहरी मदद चाहते हैं। अध्यात्म जीवन चलाने के लिए बाहरी मदद नहीं है।
Spirituality is not about outsourcing your survival.
अध्यात्म जीवन चलाने की जरूरतों से आगे बढ़ जाने के बारे में है।
Spirituality is about outgrowing your survival need.
बिल्कुल सच। बस मेरा एक आखिरी सवाल है, हम आपकी सहायता कैसे कर सकते हैं? कोई भी जिसके पास सोशल मीडिया पर फॉलोइंग या डिजिटल उपस्थिति है, हम सभी मिलकर कैसे मदद कर सकते हैं या योगदान कर सकते हैं?
देखिए, हर इंसान मदद कर सकता है क्योंकि हम लोकतांत्रिक राष्ट्रों में रह रहे हैं, यानी कि
Human being can help because we are living in democratic nations, which means the only real currency in a democratic nation is uh, numbers.
एक लोकतांत्रिक राष्ट्र में सिर्फ एक ही चीज जरूरी होती है, लोगों की संख्या।
हम चाहते हैं कि पूरी दुनिया मिट्टी की बात करे।
We want the whole world to speak of soil, say something of soil.
21 मार्च से लेकर 100 दिन तक मिट्टी के बारे में कुछ कहे, बस मिट्टी की बात करे।
For one hundred days from twenty-first of March, everybody speaks soil.
आपको मेरे बारे में कुछ नहीं कहना है, आपको मेरा समर्थन नहीं करना, आप बस मिट्टी की बात करें।
You don't have to say anything about me, you don't have to support me, you speak soil.
आज हमारे पास सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर यह सब इकट्ठा करने के लिए साधन है।
Today we have means on the social media platforms to aggregate all this and see how many people were talking about soil.
हम देख सकते हैं कि कितने लोग मिट्टी के बारे में बात कर रहे थे।
If political parties and governments realize over sixty percent of the electorate are talking about soil, do you think they will not make this election issue next time around?
अगर राजनीतिक दलों और सरकारों को पता चलता है कि 60 प्रतिशत से अधिक मतदाता मिट्टी के बारे में बात कर रहे हैं, तो क्या आपको लगता है कि वे अगली बार इसे चुनावी मुद्दा नहीं बनाएँगे?
बेशक वे
They will, and it will make a huge
Yes,
बनाएँगे और इससे बहुत बड़ा फ़र्क भी पड़ेगा।
amount of difference also.
because if the policy change is to happen, people have to show the intent.
हाँ, क्योंकि नीति बनाने में बदलाव तभी होगा जब लोग वैसी मंशा दिखाएँगे।
So right now, this is all it is about.
तो अभी यही सब कुछ है।
The whole movement is about getting the intent from the world, from the citizens of various nations that we have the intent for long-term well-being of our lives and future lives.
ये पूरा अभियान दुनिया से विभिन्न राष्ट्रों के नागरिकों को इस बारे में एकजुट करना है कि हम अपने जीवन और भविष्य की पीढ़ियों के लिए लंबे समय की खुशहाली तय करने का इरादा रखते हैं, क्योंकि अभी हम अजन्मे बच्चे की मिट्टी का इस्तेमाल कर रहे हैं।
Because right now we are consuming the soil of the unborn child.
ये सच है।
ये एक क्रूर काम है, ये बहुत ही क्रूर काम है, लेकिन हम ऐसा कर रहे हैं।
That's a cruel thing to do. That's a very cruel thing to do, but we are doing that.
तो अभी आप आनंद में अनजान हैं, पर इसका मतलब ये नहीं कि ऐसा नहीं हो रहा है।
So just because you're blissfully unaware, that doesn't mean it's not happening.
तो अभी करना यह है, आप जो चाहे करें, आप चाहे जो करें, पर हर कोई इन 100 दिनों के लिए कम से कम 10 मिनट, 21 मार्च से लेकर 100 दिन तक कम से कम 10 मिनट इस संदेश को फैलाने के लिए खर्च करें।
So, this is where we are right now. Do whatever, whatever you want, everybody spend at least ten minutes for these hundred days, from twenty-first of March, one hundred days, at least minimum ten minutes to enhance the message.
बस सड़क पर किसी से मिलें और इस बारे में कुछ कहें।
Just meet somebody on the street and say something about this is a serious issue.
यह गंभीर मुद्दा है। हर दिन किसी नए इंसान से मिले और उन्हें बताएं,
Every day meet somebody new and tell them, please,
बिल्कुल, मैं करूँगी।
कृपया, ये जरूरी है।
this is needed.
और 100 दिनों तक हाय बाय करने के बजाय मिट्टी बचाओ कहते हैं,
And instead of doing all this hi-bye, say save soil.
मिट्टी बचाओ।
Because if we don't do this now, we'll be doing bye-bye to good life itself.
क्योंकि अगर हमने अभी ऐसा नहीं किया तो हम इस सुंदर जीवन को ही बाय बाय कर देंगे। जीवन की अच्छाई हमसे दूर चली जाएगी।
The goodness of life will go away from us.
I'm completely with you on this, Sadhguru, and thank you so much for taking up this cause, this movement, this initiative.
सद्गुरु, मैं इस मुद्दे पर पूरी तरह आपके साथ हूँ और इस अभियान और पहल को उठाने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
ये मेरा अभियान नहीं है,
This is
हमारा अभियान, हमारी मिट्टी और
ये हमारी धरती है,
our planet, all right?
हमारी धरती,
ठीक है, सिर्फ
Not just
हमारा अभियान,
मेरा नहीं है, ये
my planet,
हमारी मिट्टी,
हमारी धरती है।
our planet.
हमारी धरती। तो दोस्तों, आपने उन्हें सुना और हम सभी को एकजुट होना होगा, मिट्टी को बचाना होगा।
So guys, you've heard him, and we all have to come together, save soil. Let us make it happen.
आइए हम सब इसे संभव बनाएं।
One hundred days.
Please. One.
100 दिन, 100 दिन, हर दिन, 100 दिन।
Every day. Boom!
ठीक है, धन्यवाद आपका, बहुत बहुत धन्यवाद।